हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मैं आपके साथ एकदम मार्केट स्टाइल, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम जूसी और मुंह में घुल जाने वाले mava gulab jamun की रेसिपी शेयर करूंगी। वैसे इसे बनाना ना थोड़ा सा ट्रिकी होता है, पर इस वीडियो में मैं बहुत अच्छे से आपको बताऊंगी कि आपको कौन-कौन सी सावधानी रखनी है इन्हें बनाने के लिए, जिससे कि आपके गुलाब जामुन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया, एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले बने। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो mava gulab jamun को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है आधा किलो एकदम फ्रेश और बढ़िया मावा। तो गुलाब जामुन बनाने के लिए या तो आप मावा घर पे बना सकते हैं या फिर बाज़ार से ले सकते हैं, पर उसकी क्वालिटी ना बहुत बढ़िया होनी चाहिए। तो यहाँ पे फ़िलहाल इसे साइड में रख देते हैं और चलते हैं हम गैस की तरफ, क्योंकि सबसे पहले हमें बनानी है इसके लिए चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कप का यूज़ किया है। तो आपके पास अगर मेज़रिंग कप ना हो तो आप कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने ढाई कप भर के चीनी ली है और उसी कप से नाप के ढाई कप यहाँ पे हम पानी डाल देंगे। तो अब आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पे मैंने चीनी बहुत ज़्यादा यूज़ की है, तो यहाँ पे चीनी ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। रसगुल्लों की चाशनी जो हमें बनानी होती है ना, वो थोड़ी सी ज़्यादा ही बनानी होती है, जिससे कि गुलाब जामुन अच्छे से उसमें डूब जाएं और अच्छे से उनका रस एब्जॉर्ब कर पाएँ। अगर आपने चाशनी कम बनाई ना तो क्या होता है, अंदर तक चाशनी अच्छे से नहीं भर पाती, जिससे कि गुलाब जामुन जो है सॉफ्ट नहीं बनते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली टिप यही है कि गुलाब जामुन की जो आप चाशनी बनाएं वो थोड़ी सी ज़्यादा बनाएं, चाहे आप बाद में उठा के उसे रख दें, किसी और रेसिपी में उसका यूज़ कर लें। तो चलिए अब चलते हैं मावा की तरफ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्रेटर और सबसे पहले ना बहुत बढ़िया से इसे हम ग्रेट कर लेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी गुठली वगैरह हैं, तो हमें इसका जो मावा चाहिए एकदम स्मूथ चाहिए। तो सबसे पहले बहुत बढ़िया से इसे हम ग्रेट कर लेंगे और ग्रेट करने के बाद हाथों से बहुत अच्छे से हमें इसे मैश करना है। तो अक्सर हम जब कभी भी घर पे गुलाब जामुन बनाते हैं ना, तो वो मार्केट जैसे बढ़िया नहीं बन पाते हैं, पर आज मैं आपको ऐसी टिप और ट्रिक्स बताऊंगी ना, जिसके बाद आपके गुलाब जामुन जो है कभी ख़राब नहीं होंगे। बाज़ार से भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आप घर पे बना पाएंगे बहुत जल्दी। तो यहाँ पे उसके बाद हम ले लेंगे थोड़ा सा पनीर। तो यहाँ पे लगभग मैंने 50 से 60 ग्राम पनीर ले लिया है और उसे भी इसमें ग्रेट करके ऐड कर देंगे। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो जो खाने वाली चम्मच होती है ना, उससे नाप के मैंने यहाँ पे 6 से 7 चम्मच भर के मैदा डाल दी है। आपको यहाँ पे मैदा कम भी लग सकती है और ज़्यादा भी लग सकती है, वो मावे की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड है कि आपका मावा जो है वो कैसा है। पर जब आप उसके गुलाब जामुन बनाएंगे ना, तो आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि उसमें थोड़ी मैदा अभी ऐड करनी है या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको एक टिप और देना चाहती हूँ कि इसमें ना आप पनीर ज़रूर ऐड करें, क्योंकि पनीर ना हलवाई वगैरह जब बाहर बनाते हैं गुलाब जामुन तो वो भी ऐड करते हैं और उन्हीं से पूछ के मैंने ये टिप यहाँ पे आजमाई है।
तो अगर आपके पास पनीर ना हो तो आप ना चार चम्मच मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। पनीर डालने से जो गुलाब जामुन है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और उनका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पे अब सभी चीज़ों को डालने के बाद ना बहुत अच्छे से मिक्स करना है और हथेलियों की मदद से इसे खूब अच्छे से गूँथ लेना है, क्योंकि इसमें जो ये स्टेप होता है मावा को अच्छे से मलने वाला, ये बहुत ही ज़्यादा मेन होता है। तो इसमें ना आप बिल्कुल भी जल्दीबाजी ना करें, पूरा टाइम दे के बढ़िया से इसे खूब मसल लें। और जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ ना, हथेलियों से पीछे की साइड से जो होता है ना हथेली वाला हिस्सा, वहाँ से आप इसे खूब रगड़ें, खूब अच्छे से रगड़ें। और बीच में ना फिर आप जब पंद्रह मिनट कंप्लीट हो जाएँ तब इसकी एक छोटी सी बॉल बनाकर देखें, वो बॉल जो है बिल्कुल भी फटनी नहीं चाहिए। तब आप समझ जाइए कि मावा अब बिल्कुल परफेक्ट है हमारे गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो कभी-कभी क्या होता है, जब हम घर पे गुलाब जामुन बनाते हैं ना तो वो बाज़ार की तरह बढ़िया नहीं बन पाते हैं। कभी तो वो फ्राई करते टाइम फट जाते हैं, कभी जूसी नहीं बनते या फिर कभी-कभी अंदर से बहुत ज़्यादा हार्ड रह जाते हैं, जिसकी वजह से हम फिर आगे कभी गुलाब जामुन बनाते ही नहीं हैं। तो एक बार आप ये वीडियो पूरी देखें, एंड तक अच्छे से समझें मैंने आपको क्या-क्या बताया है, और उसके बाद आप गुलाब जामुन एक बार ज़रूर ट्राई करें। मुझे पूरी उम्मीद है कि उसके बाद ना आपके गुलाब जामुन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑलमोस्ट हमारी चाशनी बन गई है। मैंने उसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर भी डाल दिया है और अब दूसरी कढ़ाई में मैंने ना तेल को गर्म होने रख दिया है। तो जब तक हमारा कुकिंग ऑयल गर्म हो रहा है तब तक मैं पाँच मिनट के लिए इसे दोबारा से बहुत बढ़िया से मिक्स कर लूँगी। तो बस आप लोग यहीं पे थोड़ी सी गलती कर जाते हैं, जल्दीबाजी में आप इसे बना लेते हैं और जो मावा है ना बढ़िया से आप टाइम दे के इसे नहीं फेंटते हैं, जिसकी वजह से गुलाब जामुन फट जाते हैं, कभी-कभी फूलते नहीं हैं और जो कुछ भी परेशानियां आती हैं ना गुलाब जामुन बनाते समय वो इसीलिए आती हैं। तो देखिए यहाँ पे बहुत बढ़िया से मैंने इसे फेंट लिया है और अब जो मावा है बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट हो गया है। तो इसके बाद हम लेंगे एक थोड़ा सा पोर्शन और इस तरह घुमाते हुए ना इसकी एकदम क्रैक फ्री बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो आपको गुलाब जामुन किस साइज़ में बनाने हैं उस हिसाब से आप थोड़ा सा मिक्स हथेलियों के बीच में रखिए और घुमाते हुए इसकी एक क्रैक फ्री बॉल बना के तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे ना मैं तो इन्हें मीडियम साइज़ में बना के रख रही हूँ आज, इसीलिए मैंने इनकी बॉल भी थोड़ी सी छोटी बनाई है। उसके बाद हम एक छोटी सी बॉल और बनाएंगे, क्योंकि इस बॉल को डाल के हम सबसे पहले देखेंगे कि ये अच्छे से फूल रहा है या फिर नहीं, और साथ में ये भी चेक कर लेंगे कि हमारा गुलाब जामुन फ्राई करते पे बीच में से फट तो नहीं गया। तो उसके लिए ना एक आप बॉल छोटी सी अलग से बना के रख लीजिए, उससे हम तेल का टेम्परेचर भी चेक कर लेंगे, क्योंकि गुलाब जामुन फ्राई करते समय ना तेल का टेम्परेचर भी एकदम परफेक्ट होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गर्म और ना ही ज़्यादा ठंडा। अगर आपने गरम गरम में डाल दिए ना तो क्या होगा, उनकी ऊपर की जो स्किन होती है ना चाशनी में डालने के बाद वो हट जाती है, और अगर आपने ठंडे में फ्राई कर दिया तो वो बढ़िया से फूलेंगे ही नहीं। तो उसका टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा मेन होता है गुलाब जामुन फ्राई करते समय।
तो मीडियम हॉट ऑयल पे आपको इसे फ्राई करना है। तो सबसे पहले हम एक छोटी वाली गोली डाल के देखेंगे, अच्छे से वो फूल जाएगी और फटेगी नहीं। उसके बाद हम धीरे धीरे करके ना सारे गुलाब जामुन को बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे छोटी वाली जो हमने बॉल डाली थी ना, वो अच्छे से फ्राई हो गई है, बहुत बढ़िया से फूल गई है, अंदर भी एकदम खोखली हो गई है और ऑयल में जाके ना फटी भी नहीं है। तो हमने जो इसमें मैदा डाला था ना, एकदम परफेक्ट था। केवल सात चम्मच आपको मैदा डालना है आधा किलो मावा के लिए। और उसके बाद हम सारे गुलाब जामुन को धीरे धीरे करके इसमें डाल देंगे और बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखें, ना तो हाई करें और ना ही लो करें। और इस तरह घुमाते हुए ना आप बढ़िया से इन्हें फ्राई कर लीजिए। चाहे तो आप यहाँ पे इन्हें काला जाम बना सकते हैं या फिर आप इन्हें गुलाब जामुन बना सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो उस तरह आप इन्हें फ्राई कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं काला जाम बनाना तो थोड़े से डार्क फ्राई कर लीजिए इन्हें। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको सारी चीज़ें बहुत बढ़िया से समझ में आ गई होंगी और आगे आप जब भी गुलाब जामुन बनाएंगे तो आपके भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेंगे, एकदम हलवाई स्टाइल। तो इस होली ना आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चाहे आप थोड़े से बनाकर देखें पर एक बार बनाकर ज़रूर देखें। तो यहाँ पे देखिए इन पे बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। उसके बाद हम ना इन्हें उठा के डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे, क्योंकि गुलाब जामुन तो अभी गर्म है और चाशनी ना थोड़ी सी ठंडी हो गई है। तो आप दोनों को एकदम गरम गरम भी ना रखें, उससे ना कभी-कभी गुलाब जामुन फट जाते हैं। जैसे कि चाशनी भी एकदम बहुत ज़्यादा गर्म है और गुलाब जामुन तो बहुत गर्म हमारे फ्राई हो ही रहे हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। इसीलिए ना चाशनी को आप बनाकर पहले रख दीजिए और जब हम गुलाब जामुन को फ्राई करेंगे ना तो एकदम से फ्राई करके इससे हम चाशनी में डाल देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं इन्हें फ्राई करती जा रही हूँ और साथ के साथ ना इसे चाशनी में डालती जा रही हूँ, जिससे कि बहुत बढ़िया से ये चाशनी को पी लेंगे और साइज़ में ना ये डबल हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं कि एक भी गुलाब जामुन जो है बिल्कुल भी नहीं फटा है, बहुत ही बढ़िया शेप में ना सारे बन के तैयार हुए हैं। देखिए फ्रेंड्स, एकदम देख के ना मज़ा आ गया ना, आपके भी मुंह में पानी आ गया होगा इन्हें देख के तो I am sure. सच में फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बने थे, मैंने भी शायद नहीं सोचा था कि इतने ज़्यादा बढ़िया बन जाएंगे। तो एक बार ना आप मेरे बताए तरीके से इन्हें ज़रूर बनाएं, मुझे पूरी उम्मीद है आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो यहाँ पे ये लास्ट बैच है, इसे भी हमने फ्राई कर लिया है और इसी में ऐड कर दिया है। अब ढक्कन ढक के ना इसे एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक घंटा भी हमारा कंप्लीट हो गया है और जो हमारे गुलाब जामुन है ना वो साइज़ में डबल हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा जूसी, एकदम सुपर सॉफ्ट बने हैं, एकदम हलवाई जैसे, जैसे आप बाज़ार से लेकर खाते हैं ना या फिर किसी शादी पार्टी में खाते हैं, बिल्कुल उसी तरह बने हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाले। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.